नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि किस तरीके से China अब Australia को पीछे छोड़कर अफ्रीका से बेसिकली अपनी आयरन ओर की सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरी करने वाला है। तो आपने रिसेंटली सुना होगा कि किस तरीके से China और Australia के बीच में जो इकोनॉमिक टेंशंस हैं, जो ट्रेड टेंशंस हैं, वो काफी ज्यादा बढ़ चुकी हैं और ये एक बहुत बड़ा ट्रिगर बना जिसके चलते China ने अब ये तय कर लिया है कि वो अफ्रीका का एक छोटा सा देश है जिसका शायद आपने नाम सुना हो Guinea के नाम से, उसमें जाकर के वो आयरन ओर की डेवलपमेंट करने वाले हैं। इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट का जो China अब अफ्रीका में करने वाला है, ऑब्वियसली ये चीज China Australia के रिलेशंस को तो इंपैक्ट करेगी ही करेगी, लेकिन ये विश्व भर के लिए एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट मानी जाती है because ऐसा माना जाता है कि Guinea के अंदर जो आयरन ओर के रिजर्व्स हैं वो दुनिया के बहुत ही ज्यादा रिच रिजर्व्स Guinea के अंदर देखने को मिलते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, जानेंगे कुछ बहुत ही interesting details about the country of Guinea और ऑल्सो जानेंगे कि China और Australia के रिलेशंस बेसिकली अब तक किस वजह से और क्यों खराब हो रहे थे। स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे और Unacademy की ऐप पे आप मुझे इस पर्टिकुलर हैंडल पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आपको शनिवार को सुबह आठ बजे हम लोग मिलेंगे और इस क्लास में एमसीक्यूज डिस्कस करे जाएंगे पॉलिटी के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के टॉपिक के। तो ये क्लास में आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है, राइट। तो देखिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ब्लूमबर्ग का ये पर्टिकुलर इमेज है, ये पाई चार्ट है जो कि दिखाता है कि China के लिए जो सबसे ज्यादा बड़ा डोमिनेंट सप्लायर है उनके आयरन ओर के लिए वो बेसिकली Australia है। इतना बड़ा एरिया जो है ये Australia का कवर किया हुआ है, उसके बाद ब्राजील आता है, फिर साउथ अफ्रीका है, फिर इंडिया और उसके बाद कुछ और कंट्रीज यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। मोटा मोटा बात करें तो China की जो सिक्सटी परसेंट की आयरन ओर की सप्लाई है वो बेसिकली Australia के द्वारा ही दी जाती है और ये चीज China में कई सारे लोगों को खटक रही थी, राइट। तो Beijing today is very very worried because of its over dependence on iron ore from Australia. और आपको मालूम होना चाहिए कि China जो है ये दुनिया भर का सबसे बड़ा आयरन ओर कंज्यूमर है। आयरन ओर की जरूरत इनको अपने शिपिंग सेक्टर से लेकर के अपने मिलिट्री सेक्टर तक हर एक जगह इनको इसकी जरूरत पड़ती है। आपको मालूम होगा China की आर्मी कितनी बड़ी है, आपको मालूम होगा कि China का जो इकोनॉमिक प्रावेश है, जो इकोनॉमिक डोमिनेंस है वो भी कितनी ज्यादा है। अब हुआ क्या कि बेसिकली China और Australia के रिलेशंस पिछले कुछ समय में खराब होना शुरू हो चुके थे। सबसे इसमें जो बड़ा कारण बना वो मैं मानता हूं क्वाड। बेसिकली आपने देखा होगा Australia जो क्वाड का एक मेंबर है, Australia की क्वाड के साथ नजदीकियां काफी बढ़ रही थी, राइट। और इस चीज को लेकर China बहुत ही ज्यादा नाखुश था।
आपने यहाँ पे देखा होगा कि Australia जो है वो क्वाड के साथ अपने कनेक्शंस को किस तरीके से डीपन कर रहा था, राइट। और इसीलिए China को ये लगा कि एक ऐसी कंट्री जो कि क्वाड का हिस्सा है, क्योंकि China क्वाड को एंटी China मानती है, तो उन्होंने यहां पर यह तय किया कि हम Australia के साथ बेसिकली ज्यादा व्यापार नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा केवल ये एक फैक्टर नहीं है, कई सारे और फैक्टर्स भी बन चुके थे जिसके चलते Australia और China की रिलेशनशिप खराब हो चुकी थी। आज से एक साल पहले की बात है जब कोविड नाइनटीन की महामारी शुरू हुई थी, उस टाइम पे Australia उन देशों में से एक था जिन्होंने कोविड नाइनटीन में जांच करने की डिमांड करी थी, ये कहते हुए कि हम चाहते हैं जांच की शुरुआत China से ही करवाई जाए। केवल इतना ही नहीं, कुछ समय के बाद ये चीज भी सामने आई थी कि Australia की एक जर्नलिस्ट हैं चेंग ली, जिनको कि China ने हिरासत में रखा हुआ है और उनको रिलीज नहीं कर रहे हैं। Again not only this, Xinjiang को लेके, हांगकांग के ड्राफ्ट नेशनल सिक्योरिटी लॉ को लेके, Australia China में वाइन की ट्रेड को लेकर, कई सारी चीजों को लेकर यहां पर आपसी तनाव काफी ज्यादा बढ़ चुका था। इनफैक्ट अगर आप देखें, एक प्यू सर्वे हुआ था। प्यू सर्वे बेसिकली दुनिया की एक बहुत बड़ी फर्म है जो कि सर्वेस कंडक्ट करती है, जिस सर्वे में यह पाया गया था कि इक्यासी प्रतिशत ऑस्ट्रेलियंस जो हैं वो China को अनफेवरेबली देखते हैं। तो ये ऑलमोस्ट यहाँ पे तय हो चुका था कि Australia और China के जो रिलेशंस हैं वो काफी ज्यादा खराब चल रहे हैं। इसीलिए China ने यह सोच लिया था कि हमें हमारी जो डिपेंडेंस है वो Australia के ऊपर कम करनी पड़ेगी। अब इसके लिए China कर क्या रहा है, तो China ने बेसिकली अपने डिपेंडेंस को कम करने के लिए एक और नया प्लेयर खोज लिया है। इन्होंने खोजा है एक ऐसा प्लेयर जो कि वेस्ट अफ्रीका में लाई करता है। ये कंट्री वैसे तो बहुत पिछड़ी हुई है, लेकिन इस कंट्री की खास बात यह है कि ये एक बहुत ही ज्यादा मिनरल रिच कंट्री है। वैसे इंपॉवरिश्ड है लेकिन मिनरल रिच कंट्री मानी जाती है। अब यहां पर एक बहुत ही बड़ा रिजर्व है, जो रिजर्व है Guinea की कंट्री में देखने को मिलता है on a range of hills, Jin hills का नाम है साइमन डू. इस पर्टिकुलर हिल्स में ऐसा कहा जाता है दुनिया का largest reserve of untapped high quality iron ore देखने को मिल जाता है। अगर मैं आपको बताऊं इसके आंकड़े किस तरीके से हैं, तो ये कहा जाता है it is one of the largest iron ore reserves in Guinea and also in the world, having an estimated reserves of 2.4 billion tons. और इसमें जो ओर की ग्रेडिंग है वो भी काफी बेहतरीन है, पैंसठ प्रतिशत के आसपास इसमें ओर की ग्रेडिंग देखने को मिल जाती है। अगर हम इसकी लोकेशन की बात करें तो यहां पर आप लेफ्ट साइड में जो इमेज है उसमें देख सकते हैं अफ्रीका की, वेस्टर्न अफ्रीका की एक कंट्री है जहां पर आपका Guinea लोकेटेड है। बहुत ही छोटा सा देश है ये। और Guinea का जो कैपिटल है that is Conakry. Right side में आप इस इमेज को देखिए, थोड़ा सा जूम इन किया हुआ है हमने। और Guinea में ये वाली जो रेंज ऑफ हिल्स हैं दोस्तों, ये रेंज ऑफ हिल्स आपकी यहां पर बेसिकली साइमंडू हिल्स देखने को मिलती हैं। यहां पे ध्यान से देखिए कि यहां पर कुल मिला के चार ब्लॉक्स हैं, block number one and two, block number three and four. Basically इन चारों के चारों ब्लॉक्स में ऑलरेडी माइनिंग का काम शुरू करवा दिया गया है China के द्वारा, और चारों के चारों ब्लॉक्स में China ने अपना एक शेयर भी फिक्स कर लिया है, जिसके चलते ये ऑलमोस्ट तय है कि China इस पर्टिकुलर आयरन ओर को एक्सप्लॉइट करने वाली है।
China के पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का, किस तरीके से दुनिया में जाके निवेश करना है, किस तरीके से दुनिया भर में जाके रेल रोड्स को बनाना है, किस तरीके से पोर्ट्स को बनाना है। तो उसी एक्सपीरियंस को, उसी अनुभव का इस्तेमाल करते हुए साढ़े छह सौ किलोमीटर का रेल रोड यहाँ पे बनाया जाएगा, जो कि बेसिकली क्या करेगा, इस साइमंडू के ब्लॉक को कनेक्ट कर देगा with the port of Conakry, और कोनार्की के साथ में एक नया पोर्ट बनाया जाएगा जिसके माध्यम से वो सारा का सारा आयरन ओर China अपने तक पहुंचा पाएगा। तो ये साढ़े छह सौ किलोमीटर की रेल रोड और एक मॉडर्न पोर्ट है जो कि China यहां पर बनवा रहा है। China के पास इसमें फायदे क्या-क्या हैं? China के पास इसमें फायदे केवल इतने ही नहीं हैं कि उसकी Australia के ऊपर डिपेंडेंस कम होगी, बल्कि साथ ही में China को इसमें कई सारे फायदे और भी होंगे, क्योंकि आगे जाके जो आयरन ओर की कमी थी जो कि China अभी पूरी नहीं कर पा रहा था, उसको भी China पूरी कर सकता है। अब एक चीज तो ये हुई कि China ने ये चारों के चारों जो ब्लॉक्स थे इसमें बेसिकली डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तरीके से थोड़ा बहुत स्टेक ऑलरेडी ले लिया है। तो ये पहला कदम है जो कि China ऑलरेडी कर चुका है। इसके अलावा अगर आप देखें, there is something called as forum on China Africa cooperation. ये वाला जो फोरम है, ये वाला जो मंच है, China इस फोरम को सन 2000 से रन करता आया है। लेकिन हर बार China इस फोरम की जो मीटिंग है वो अक्सर बीजिंग में करवाता था, या फिर वो अफ्रीका की कोई इस तरफ की जो कंट्रीज थी जो कि थोड़ी सी बेटर थी उनमें करवाता था। अभी China पिछले दो सालों से, दो तीन सालों से इनफैक्ट इस मीटिंग को वेस्टर्न अफ्रीका में करवा रहा है, राइट। तो इस साल की जो forum on China Africa cooperation की मीटिंग है वो होने वाली है सेनेगल में, और सेनेगल बिल्कुल आपका Guinea का पड़ोसी देश है जहां पे जाके China इस मीटिंग को कंडक्ट करने वाला है। केवल इतना ही नहीं, जो एक ग्रुप है जो कि संयुक्त राष्ट्र में देखने को मिलता है, ग्रुप ऑफ 77 प्लस China, इस ग्रुप में इस साल का जो चेयर है वो भी Guinea है। तो यानी कि यहां पर भी China Guinea के काफी नजदीक आने की कोशिश करेगा, सो that Guinea के अंदर जो डेवलपमेंट्स है वो और तेजी से हो सकें। मोर इंटरेस्टिंगली अगर आप देखें, China इस चीज को लेके काफी लंबे टाइम से काम ऑलरेडी कर रहा था। आज से लगभग छह महीने पहले की बात है, नवंबर 9 टू बी प्रिसाइज, जब Guinea में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए थे और Guinea के नए प्रेसिडेंट चुने गए थे जिनका नाम है प्रेसिडेंट अल्फा कॉन्डे। और ये वाली जो इलेक्शंस थी काफी ज्यादा डिस्प्यूटेड थी बिकॉज इसमें कुछ इलेक्शन फ्रॉड का भी केस सामने आया था। लेकिन China ने यहां पर इस प्रेसिडेंट को बैकिंग दी और ये कहा कि हम आपको सपोर्ट करते हैं, और China ने इस प्रेसिडेंट को कॉन्ग्रेचुलेट भी किया था। अगेन बेसिकली काफी क्लियर था कि China Guinea के काफी नजदीक आना चाहती है। It does not finish over here. China ने अभी एक महीना पहले मार्च 3 की बात है कि कोविड नाइनटीन की जो वैक्सीन थी उसको भी China ने Guinea में पहुंचा दिया, और जैसे ही इसको पहुंचाया Guinea became one of the first West African nations to receive vaccine assistance from China. इतना ही नहीं, यहाँ पर जो Guinea के फॉरेन प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम खलील काबा, ये बेसिकली यहाँ पे पहुंचे और इन्होंने इन वैक्सीन्स को एक्सेप्ट किया। तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो कि China कर रहा है in order to develop Africa as an iron ore hub. ऐसा कह लीजिए एक वैकल्पिक Iron Ore Hub की तरह अफ्रीका को डेवलप करवाया जा रहा है और Australia को ये बेसिकली साइडलाइन करना चाहते हैं। और China ने एक बहुत ही ओवर एम्बिशियस डेडलाइन रख ली है कि 2025 तक वो बेसिकली इस पूरे के पूरे Iron Ore Hub को डेवलप करवा भी लेंगे। अब देखना बाकी है कि एग्जैक्टली क्या होता है, क्योंकि अगर ये हो जाता है तो ये केवल और केवल China और Australia को इंपैक्ट नहीं करेगा, लेकिन साइमन डू की जो रेंजेस हैं ये पूरी दुनिया को इंपैक्ट करेंगी, बिकॉज ये बहुत ही ज्यादा रिच Iron Ore रिजर्व्स रखती हैं। वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। यदि आप लोग इसके बारे में और जानकारी लेना चाहते हैं तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल को पढ़ सकते हैं निकेई एशिया का। इसके अलावा Unacademy Combat में हिस्सा लेना बिल्कुल नहीं भूलना। ये एक टेस्ट होता है जो कि संडे को रखवाया जाता है और इस टेस्ट में जो लोग विजेता होते हैं उनको एक साल की UPSC CSE की Subscription भी एकदम मुफ्त दी जाती है। इसमें अगर आपको अनलॉक करना है तो मेरा कोड यूज कीजिए ANIUPSC। इसके अलावा हमारी फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है जिसका अगर आपको अ, हिस्सा लेना है तो मेरा कोड यूज करके हिस्सा ले सकते हैं। दोनों के ही लिंक्स कॉम्बैट के और टेस्ट सीरीज के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। Unacademy की Subscription आप परचेज भी कर सकते हैं जिसमें कि आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ पढ़ सकते हैं। इसमें दो तरह की सब्सक्रिप्शन हैं, एक है प्लस Subscription, दूसरी है आइकॉनिक Subscription। प्लस में आपको मिलेंगी केवल क्लासेस, आइकॉनिक में आपको मिलेगा साथ में पर्सनल कोच और जो कि आपकी मेंस की क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करवा देगा। इसमें अगर आप लोग मेरा कोड यूज करते हैं ANIUPSC तो आपको सीधा सीधा 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको ये वाले प्राइसेस पे करने की जरूरत नहीं है, ये वाले प्राइसेस भी पे करने की जरूरत नहीं है, आपको सीधा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। और साथ ही में दोस्तों फोर इन वन ऑफर भी अवेलेबल है। अगर आप लोग अभी Subscription को परचेज करते हैं तो इसमें एक तो आपको प्रिंटेड नोट्स मिलते हैं, मेगा Subscription है यानी कि एक साल की बजाय आपको 16 महीने का Subscription मिलेगा और 10% डिस्काउंट भी आपको मिलेगा और कुछ बच्चों के लिए लोन का भी ऑप्शन अवेलेबल करवा दिया गया है। With that, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.